पिछले वीडियो में हम <clears throat> भाई श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी के भगवत कृपा के अनुभवों का चौथे अंश तक वर्णन किया था। अब पांचवा वर्णन जो है आपके सामने प्रस्तुत मैं कर रहा हूँ, सुनिए। भाई जी जो थे भगवान के बहुत ही सच्चे भगत थे और भगवान राम की उन पर विशेष कृपा थी। तो सुनिए अगला भाग। लगभग सन उन्नीस सन उन्नीस सौ तीस के आसपास की बात है। मालवीय जी के भतीजे श्री कृष्णकांत मालवीय नैनी जेल में थे। नैनी जेल से उनकी बदली बस्ती जेल में हुई। नैनी से बस्ती जाने का रास्ता गोरखपुर गोरखपुर होकर ही है। उन्होंने तार दिया कि गोरखपुर स्टेशन पर पंद्रह व्यक्तियों के लिए भोजन की व्यवस्था दीजिए। उस समय इलाहाबाद से आने वाली गाड़ी शाम को करीब पाँच बजे गोरखपुर पहुंचती थी। तार गीता प्रेस में आया था। मैं उसमें गोरखनाथ के पास बगीचे में रहता था। <clears throat> उस समय ने टेलीफोन था, ने मोटर थी, रिक्शे भी उस समय नहीं थे, इक्का भी जल्दी वहाँ मिलता नहीं था। वहाँ से स्टेशन करीब तीन मील होगा। प्रेस वाले ने भूल यह की कि भोजन का प्रबंध तो किया नहीं, एक साइकिल वाले के साथ तार मेरे पास भेज दिया। तार मेरे पास लगभग पौने पाँच बजे पहुंचा। अब उस समय ने हमारे पास भोजन तैयार नहीं, कोई सवारी उपलब्ध। गाड़ी आने में करीब पंद्रह मिनट बाकी थे। अब क्या करें? मन में कुछ चिंता हुई। प्रेस वालों पर भी मन में झुंझलाहट हुई कि इंतजाम नहीं किया। तार खोल कर पढ़ ही लिया था, ऐसे ही यहाँ भेज दिया। हे भगवान, अब क्या करूं? इतने में ही बाबू बाल मुकुंद जी, जिनका वह मकान था, उनके यहाँ उस दिन प्रसाद था। उसी समय दो इक्के आए और उसमें पूड़ी, साग, मिठाई, फल आदि सब चीजें थी। कोई बीस पच्चीस व्यक्तियों का सामान था। मेरे मन में आया कि यह तो भगवान ने ही भेजा है। उन्हीं इक्कों में वही सामान ज्यों का त्यों आदमी देकर स्टेशन भेज दिया। गाड़ी पंद्रह मिनट देर से आई। वे लोग सोलह व्यक्ति थे। सभी ने बड़े मजे से खाया और बड़ी प्रसन्नता प्रकट कर गए करके गए। अब सोचिए, एक घंटे बाद सामान आता तो उनके काम नहीं आता, और दो घंटे पहले भी आ गया होता तो घर वाले लोग खा लेते। भगवान के मंगल विधान से सब ठीक हो गया। अब छठा प्रसंग सुनिए प्रभु कृपा का।
एक बार मैं दिल्ली में बीमार था। पहले श्री ज्वाला प्रसाद जी के पास था, फिर भाई रामकृष्ण डालमिया मुझे ले गए, बोले अब आप कुछ अच्छे हो गए, मेरे पास चलिए। मैं उनकी कोठी में ठहरा हुआ था। मैं नाम तो नहीं बताऊंगा। एक सज्जन मेरे पास वहां मिलने आए जो पहले बड़े अच्छे घराने के थे। उसमें उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, बहुत खराब थी। उन्होंने अपनी लड़की के जेवर कहीं बंधक रख दिए थे। उस लड़की को लेने ससुराल वाले आ गए थे। उनको जेवर बंधक से छुड़ाकर लड़की को देना था। रुपए उनके पास थे नहीं। वे आए थे रामकृष्ण के पास। रामकृष्ण के पास उसमें रुपए थे नहीं या उसकी इच्छा नहीं थी। उन्हें कह दिया हम नहीं कर सकेंगे। मैं जिस कमरे में था वे आकर मेरे पास बैठ गई। उन्होंने अपनी सारी कथा मुझे सुनाई। मेरे पास कोई व्यवस्था नहीं, मैं उन्हें नहीं ही कहने वाला था। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। इतने में ही एक महिला ने मेरे कमरे में प्रवेश किया। वे अब मर गई हैं, इसलिए नाम बताने में आपत्ति नहीं। कलकत्ते में एक फर्म था, नौरंग राय नागरमल। नागरमल जी मेरे पिता मामा के लड़के के लड़के थे, मेरे बड़े भाई लगते थे, तो वे मेरी भाभी थी। वे कलकत्ते से रतनगढ़ जा रही थी। सवेरे स्टेशन पर किसी ने उन्हें कहा कि भाई जी यही हैं, बीमार हैं। उसने सोचा चलो उनसे मिलावें। वह बेचारी ढूंढते ढूंढते रामकृष्ण के घर पहुंची। जब उन्होंने मेरे कमरे में प्रवेश किया तो सज्जन बैठे हुए थे। उन्होंने देखा कोई महिला आ रही हैं तो वे बाहर निकल गए। उन्होंने आंसू देख लिए। वह मेरे पास आकर बैठ गई। उन्होंने सबसे पहले मुझसे पूछा ये कौन है? मैंने उनका नाम बता दिया। बोली ये रो क्यों रहे थे? मैंने सारी बात बता दी। वह बोली कितने रुपए थे? मैंने जितने रुपए थे बता दिए। आप सुनकर आश्चर्य करेंगे, उन्होंने अपने पास से ठीक उतने ही नोट निकाले जितने की उनको आवश्यकता थी। वह बोली उनको दे दीजिए। मैंने कहा ये तुम क्यों देती हो? वह बोली जब मैं कलकत्ते से रवाना हुई थी तो मेरे पास पेटी में इतने ही रुपए इकट्ठे थे। मैंने सोचा कि किसी अच्छे काम में लगा देंगे। आपके सामने बात चली, ये अच्छा काम तो है ही, आप इन्हें अच्छा बताते ही हैं, इसमें लगा देना बड़ा अच्छा। अब मेरे मन में आया कि इनको किसने भेजा, ये तो मेरे पास अभी आए और इसकी तैयारी दो दिन पहले से हुई।
दो दिन पहले से ठीक उतने ही रुपयों की व्यवस्था करके भेजने वाला कौन है? यदि वह एक घंटा बाद आती तो इनसे बात चलती ही नहीं, अथवा पहले आकर चली जाती तो कोई बात ही नहीं थी। ठीक उसी समय आई और उनके आंसू देख लिए। ये भगवान का मंगलमय विधान है। हमें यह सोचना चाहिए कि भगवान का मंगल विधान है, प्रारब्ध के अनुसार जो अच्छा या बुरा फल होना है वह होगा ही। पाप करने से, चिंता करने से न वह बदलेगा, न कोई लाभ होगा। भगवान नाम की कृपा अनुभूति नाम से मुझे ऐसे अनुभव हुए हैं जिससे मैं कह सकता हूँ कि असंभव संभव हो गया। यह भगवान के नाम की महिमा है। छोटी सी चीज लगती है, यह महिमा भी पूरी महिमा नहीं। मैं अपने जीवन की कुछ एक घटना बताता हूँ। बम्बई की बात है। हमारा एक पार्टनरशिप फर्म था। एक बार एक सज्जन को कष्ट के समय मैंने अपने साझीदार को बिना पूछे रोकड़ से दस हजार रुपये दे दिए। वे रुपये उन्होंने कहीं से ला तो दिए, पर जहाँ से लाए उन पर कोई बड़ा आफत आ गई। वे सज्जन मेरे पास आकर बहुत रोए कि कैसे भी एक दो बार दो तीन महीने के लिए रुपये मिल जाएं तो बाद में वे रुपये कहीं से मंगवा देंगे। वे बहुत ऊंचे घराने के आदमी थे, देश के बहुत ऊंचे महान पूज्य नेता के घराने के व्यक्ति थे। मेरे मन में आए कि किसी तरह इनका काम निकाला जाए। अब मैं क्या करूं? मेरे पास तो बस भगवान का नाम था। उन दिनों में सकाम जप कभी कभी करता था, पर बहुत कम। यह बात सन 1924 के पहले की है। उसके बाद तो मैंने सकाम जप नहीं किया। उसके बाद के अनुभव तो मुझे नहीं बताने हैं। तो मैंने जब शुरू किया, वे बेचारे बड़े उदास थे। मैं उनके साथ अपनी गद्दी से नीचे उतरा। हम लोग साथ साथ उनके ऑफिस की तरफ जाने लगे। हम लोग India बैंक के सामने पहुंचे तो हमारे एक मित्र मिले। उन्होंने कहा, आप दोनों उदास क्यों हैं? मैंने सारी बात बता दी। उन्होंने सहानुभूति प्रकट करते हुए कहा कि सामने ही India बैंक है, इसमें मेरा खाता है, मेरे रुपए अफ्रीका से आने वाले हैं, यदि आ गए होंगे तो रुपए मैं अभी दे देता हूँ। उनका अनुमान था कि रुपए दो सप्ताह बाद आएंगे, इस तरह रुपए देने भी नहीं पड़ेंगे और मित्रोचित व्यवहार भी हो जाएगा। भगवान की लीला बड़ी विचित्र होती है। रूपों की जरूरत तो आज हुई और व्यवस्था भगवान पहले से ही कर देते हैं। हम लोग सामने के फुटपाथ पर India बैंक में गए। उन्होंने पूछा कि हमारे खाते में कितने रुपए हैं। उत्तर मिला कि कल तक तो कुछ नहीं थे, आज अभी अभी अफ्रीका से बीस हजार का ड्राफ्ट आया है। उत्तर हम लोग पास में खड़े सुनी चुके थे। अब वे बेचारे क्या बोलते, उनके रुपए, उनको रुपए देने पड़े। उन्होंने दस हजार रुपये दे दिए, उनका काम निकल गया, फिर रुपए उन्हें वापस दे दिए गए। भगवान के नाम ने यह काम किया। इस तरह भगवान के नाम के पहले पहले की उम्र के मेरे बहुत से अनुभव हैं। बम्बई से कल्याण के प्रकाशन का शुभारंभ। बम्बई में लगभग नौ वर्ष रहा। बम्बई छोड़ने के करीब डेढ़ वर्ष पूर्व दिल्ली अग्रवाल महासभा में गया था। वहाँ भाई श्री घनश्याम दास जी बिड़ला की प्रेरणा मिली। श्री जयदयाल जी गोविंद का तथा श्री लक्ष्मी नारायण मुरोदिया से प्रोत्साहन मिला और बम्बई लौटने पर श्री श्रीनिवास दास जी बजाज से व्यवस्था, संचालन, छपाई आदि के संबंध में अयाचित पूर्ण सहयोग मिला। इसी के फलस्वरूप बम्बई सत्संग भवन से सन 1926, 4 अगस्त 1926 श्रावण कृष्ण 11 को कल्याण का प्रकाशन आरंभ हो गया। कल्याण के तेरह महीने के अंक बम्बई से निकले। तेरहवां अंक यानी दूसरे वर्ष का पहला अंक श्री गंभीर चंद जी दुजारी की प्रेरणा से विशेषांक भगवान नामांकम निकला। भगवान नाम अंक निकला, जिसके प्रचार में श्री गंभीर चंद जी दुजारी तथा श्री रामकृष्ण जी महोता से बड़ी सफल सहायता मिली। उसके बाद मैं बम्बई छोड़कर गोरखपुर चला गया और कल्याण भी गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाश हो, प्रकाशित होने लगा। कल्याण के लिए गांधी जी का आशीर्वाद। कल्याण के लिए गांधी जी का आशीर्वाद प्राप्त करने मैं एवं सेठ जमुना लाल जी बजाज दोनों गए थे। गांधी जी बड़े प्रसन्न हुए और बोले, कल्याण में दो नियमों का पालन करना, बाहरी कोई विज्ञापन नहीं देना तथा पुस्तकों की समालोचना मत छापना। विज्ञापन ने छापने के संबंध में उन्होंने हेतु यह बताया कि तुम अपनी जान में पहले पहले यह देखकर विज्ञापन लोगों कि वह किसी ऐसी चीज का न हो जो भद्दी हो और जिसमें धोखा देकर ठगने की बात हो। पर जब तुम्हारे पास विज्ञापन आने लगेंगे और लोग उनके लिए अधिक पैसे देने लगेंगे, तब तुम्हारे विरोध करने पर भी साथी लोग कहेंगे, देखिए इतना पैसा आता है, क्यों नहीं यह विज्ञापन स्वीकार कर लिया जाए। बस पैसे का प्रलोभन आया कि फिर जनता के लाभ हानि की बात एक और रह जाएगी। अतएव आरंभ से ही यह नियम बना लो कि बाहरी विज्ञापन स्वीकार करना ही नहीं है। समालोचना के संबंध में यह बात है कि जो लोग समालोचना के लिए अपनी पुस्तकें तुम्हारे पास भेजेंगे, उनमें से अधिकांश इसलिए भेजेंगे कि तुम्हारे पत्र में उनके ग्रंथ की प्रशंसा निकली।
यथार्थ समालोचना कराने के लिए अपनी पुस्तक भेजने वाले बिरले ही होते हैं। ऐसी स्थिति में पुस्तक चाहे जैसी हो, या तो उनकी झूठी प्रशंसा करनी होगी या उन साहित्यकारों, लेखकों से झगड़ा मोल लेना पड़ेगा। इसलिए समालोचना मत छापना। मैंने कहा, बापू, आपका आशीर्वाद चाहिए, भगवान शक्ति देंगे। इन दोनों नियमों का दृढ़ता से पालन होगा। बापू ने कल्याण की सफलता के लिए हृदय से आशीर्वाद दिया। तब से आज तक कल्याण की वही नीति चली आ रही है। गांधी जी ने जो आशंका व्यक्त की थी, आगे चलकर वह सामने आ गई। ज्यों-ज्यों कल्याण का प्रसार बढ़ने लगा, त्यों-त्यों विज्ञापन वालों के आग्रह आने लगे। जब इसके लिए एक लाख ग्राहक हो गए, तब लोग खूब अधिक पैसा देकर विज्ञापन छपाने को तैयार हो गए। समालोचना के लिए भी बहुत सी पुस्तकें आई, बहुत तरह से दबाव डाले गए, पर भगवान रक्षा करते हैं, करते चले आ रहे हैं। कल्याण के प्रारंभिक वर्षों में संपादक के रूप में भाई जी द्वारा श्री गंभीर चंद जी दुजारी को लिखे गए दो पत्र। भाई गंभीर जी, गंभीर चंद जी दुजारी, ये है तेरह अगस्त 1926 का। मासिक कल्याण का प्रथमांक प्रकाशित हो चुका है, बाहर भेज भी दिया गया है। मेरे द्वारा संचालन में सज्जनों का संदेह अवश्य ही सा आधार है, परंतु सारी बातें परमात्मा के अधीन है। मैं कुछ भी नहीं कह सकता कि भविष्य में क्या कर सकूंगा। इसमें संदेह नहीं है कि मैंने कल्याण का भार केवल एक दो अंकों के लिए ही नहीं लिया है। जहाँ तक सर्व प्रेरक प्रभु की प्रेरणा के अनुसार कार्य के संपादन की सामर्थ्य है, वहाँ तक संचालन में त्रुटि न हो, इसी विचार से यह काम किया गया। परंतु भविष्य परमात्मा के अधीन है, मनुष्य क्या लिख सकता है। यह आवश्यक है कि छपाने और ग्राहकों के यहाँ पहुँचने वगैरह के झंझट से मुझे जितना शीघ्र मुक्त कर दिया जाए, उतना ही संपादन का कार्य सुचारू रूप से होना संभव। यहाँ छपाने में मूल्य अधिक पड़ता है, छपने में अशुद्धियाँ रहती हैं और सब कार्य संभालने में लेखादि लिखने के लिए समय भी पूरा नहीं मिलता। तो इस प्रकार ये पत्र जो है, अब भाई जी के मन में कुछ विरक्तता सी आ गई थी और प्रपंच से उपरामता आ गई थी, मतलब दुनियादारी के झंझटों से वो थक चुके थे। तो उन्होंने बम्बई छोड़ने का निश्चय किया। बम्बई लगभग नौ वर्ष रहा। सन 1927 में मेरी इच्छा ऐसी हुई कि कार का कारोबार छोड़ दूं, समाज छोड़ दूं, राजनीति छोड़ दूं और गंगा जी के तट पर कहीं एकांत में रहूं। मैंने पूज्य सेठ श्री सेठ जी को लिखा, इसके पहले कल्याण बम्बी से एक साल से अधिक निकल चुका था। <clears throat> सेठ जी ने उत्तर दिया, कल्याण बंद नहीं करना है, तुम गोरखपुर जाओ। गोरखपुर में गीता प्रेस की स्थापना कुछ समय पूर्व हो चुकी थी। सेठ जी ने कहा कि दो तीन महीने गोरखपुर रह जाना, लादू राम जी को काम संभाल देना, फिर जहां तुम्हारी इच्छा हो चले जाना। गोरखपुर में आगमन। सन उन्नीस सौ सत्ताईस में व्यापार के सारे कामकाज से संबंध तोड़कर जब मैं बम्बई से चला तब यही निश्चय किया था कि एक बार गोरखपुर जाकर फिर सदा के लिए कहीं पवित्र गंगा तट पर निवास करके जीवन के शेष दिन केवल भजन में ही बिताना। साधारण खर्च की व्यवस्था भी भाई रामकृष्ण डालमिया के सहयोग से हो गई थी, पर होता वही है जो भगवान के मंगल में विधान के अनुसार होना होता है। श्री सेठ जी ने यही कहा था कि कल्याण बंद नहीं करना है, तुम गोरखपुर जाओ। गोरखपुर में गीता प्रेस की स्थापना कुछ समय पूर्व हो चुकी थी। श्री सेठ जी ने कहा, गोरखपुर में तुम दो तीन महीने रहकर सारा काम श्री लादूराम जी को संभाल देना, फिर तुम चले जाना। पर होता वही है जो श्री भगवान के मंगल में विधान के अनुसार होना होता है। कल्याण को गीता प्रेस से प्रकाशित कराने की व्यवस्था हो जाए, इतने ही काम के लिए मैं गोरखपुर आता, पर प्रेस तथा कल्याण का काम उत्तरोत्तर बढ़ता गया। आसक्ति या वासनावश उसी में मेरा मन अधिक से अधिक लगने लगा और मेरी एकांतवास की इच्छा धरी रह गई और मैं गोरखपुर का ही हो गया। करी गोपाल की सब हुए। भगवत दर्शन की उत्कंठा। गोरखपुर आने के बाद सारा कार्य सुचारू रूप से करते हुए पूजा भाई जी के हृदय में भगवत दर्शन की लालसा प्रतिपल तीव्र होती जा रही थी। अन्य कुछ भी उन्हें सुहाता नहीं था। तीव्र उत्कंठा से भरे हृदय के भाव एक पद के रूप में प्रकट हुए। वही मारवाड़ी बोली का पद नीचे उद्धृत किया जा रहा है। अब तो कुछ भी नहीं सुहावे, एक तू ही मन भावे है, तन्ने मिलने ने आज मेरी हिवड़ो उइलो जावे है। मतलब है, हे भगवान, तुम्हारे मिलने के लिए मेरा हृदय जो है बिल्कुल व्याकुल है और बिल्कुल जो है तीव्र, मतलब एक प्रकार से इच्छा है भगवान आपसे मिलने की। तड़प रहे जो मछली जन भी ले, अब तू क्यों तरसावे है, दरस दिखाने में देरी कर क्यों अब और सतावे है। पण जो इसी बात में तेरो चित राजी हो तो होवे, तो कोई भी आंट नहीं, मन चाहे जितनो दुख होवे। तेरे सुख में सुखिया हूं मैं, तेरे लिए प्राण रोवे। मेरी खातिर प्रिय तुम अपने सुख में मत कांटा बोवे। पण यार निश्चय समझ, तने मिलने की खातिर मेरा प्राण छिण छिण में व्याकुल होवे है। दर्शन की है भारी ठाण, बांध तुड़ाकर भाग्या चाव है, माने नहीं किसी का कान। आठों पैर उड़िया सा डोले, पलक पलक की समझे हाण। पण प्यारा तेरी राजी में है, नित राजी मेरो मन। प्राणा दिख दोनों लोगों को तू ही मेरो जीवन धन। नहीं मिले तो तेरी मर्जी, पण तन मन तेरो अर्पण। लोक वेद है तू ही मेरो, तू ही मेरो परम रतन। चातक की जो सदा उड़ी क्यों, कदे नहीं मुँह ने मोड़ूं। दुख देवे मारे तड़पावे तो भी ने नहीं तोड़ूं। तरसा तरसा कर जी लेवे तो भी तन्ने नहीं छोड़ूं। झांकू नहीं दूसरी कहानी, तेरे में ही जी छोड़ूं। मतलब कुछ भी हो जाए, बस आपकी जो है मैं, आपका जो मेरे हृदय में मोह पैदा हो गया है उसको मैं कभी भी नहीं छोड़ूंगा, कितने दुख आए सुख आए। <clears throat> अब जो है भगवान विष्णु के दर्शन की सुनिए। जसीडीह में भगवान विष्णु के साक्षात दर्शन। भाई जी को सर्वप्रथम भगवान विष्णु के साक्षात दर्शन जसीडीह बिहार में पूज्य श्री सेठ जी के समक्ष पंद्रह बीस महानुभावों की उपस्थिति में आश्विन कृष्ण छह शुक्रवार सोलह सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को हुए थे। इसका संकेत उसके पश्चात की पद रचना और पत्र से मिलता है जो नीति नीति नीचे दिए जा रहे हैं। भाग्यवती जिन आंखों ने वह देखी रूप छटा अनुपम, तृप्त हो गई, नहीं बता सकती हैं, वर्णन में अक्षम। रुकी लेखनी बंद हो गई, चलता नहीं हाथ आगे, अक्षमा कीजिए प्रेमी पाठक, सरल पाठक के सदभागे। भगवत दर्शन के बाद की स्थिति। ये पत्र लिखा है 25 सितंबर 1927 को। भाई रामेश्वर सप्रेम हरि समरण, तुम्हारे दो कार्ड मिले। मैं जसीडीह से आज आया हूँ। तीन चार दिन बाद शहर से बाहर बगीचे में जाने का विचार है। यह विचार किया गया कि महीने में अधिक से अधिक चार बार शहर में आया जाए, बाकी सब समय में वही एकांत में भजन और लेखन वगैरह का काम हो। इस समय कहीं भी जाने का विचार नहीं। पूज्य माता जी की इच्छा देश में रहने की हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। उन्हें समझा देना, वे आने की जल्दी नहीं करें। मेरी रसोई वगैरह के लिए ब्राह्मण रखा जा सकता है या हाथ से बनाई जा सकती है, परंतु उनके सबकी राज्य के प्रतिकूल कार्य नहीं होना चाहिए। यद्यपि उन लोगों को मेरे पास रहने से पारमार्थिक लाभ बहुत पहुंच सकता है, क्योंकि मेरा जीवन अब दूसरे ढंग का हो चला है। पारमार्थिक स्थिति कुछ विलक्षण है। ऐसी स्थिति में वे उतनी ही मुझसे लगा उतनी ही उसकी आध्यात्मिक हानि है, परंतु मैं उनके मन के प्रतिकूल करना नहीं चाहता।
जसीडीह से गोरखपुर आने के पश्चात भाई जी द्वारा श्री सेठ जी को लिखा पत्र। परम पूज्यवर, हृदय से प्रणाम। जसीडीह की अभूतपूर्व घटना के संबंध में हम लोगों के पहुंचने से पहले ही कलकत्ते से समाचार आ गए थे। यहाँ के लोगों ने उक्त घटना जानने के लिए बड़ी उत्सुकता दिखलाई। कल प्रातःकाल तो विशेष कुछ न कुछ कहकर केवल साधना पर जोर दिया गया। रात को संकोच रहने पर भी विवश होकर कितनी बातें कहनी ही पड़ी। कलकत्ते में बड़ा आंदोलन हो गया दिखता है। सुनने में आया कि वहाँ श्री हीरा लाल जी ने भवन में व्याख्यान देते हुए इस बात को कह दिया है, भगवान जैसा कर, कर, कुछ करना करवाना चाहते हैं वही सर्वथा न्याय संगत है। यहाँ लोगों ने कहा कि हमें भी दर्शन होनी चाहिए। इस पर उनसे कहा गया कि जिनके बल और प्रताप से दर्शन हुए हैं उनसे ही आप लोग भी दर्शन के लिए प्रार्थना कर सकते हैं। शेष में उनसे कहा गया कि आप लोग जसीडीह की आज्ञा अनुसार साधना करने के लिए तैयार हों तो वहां लिखकर साधना का क्रम पूछा जा सकता है, परंतु आप लोगों को कड़े से कड़े साधन के लिए तैयार रहना चाहिए। जो साधन वे बता दें वही करना पड़ेगा, ऐसी धारणा कर लेनी चाहिए। इस बात को लोगों ने प्राय स्वीकार किया। स्त्रियों की ओर से भी कहा गया कि हम भी तैयार हैं, हमारी बात पीछे न रह जाए। इसी के अनुसार उन सब की ओर से यह पत्र आपकी सेवा में लिखा जाता है। अब आपके जचे जैसी बात लिखनी चाहिए जिससे उन सबको बहुत शीघ्रता शीघ्र परमात्मा के दर्शन हो, ऐसी तीव्र साधन साधन बतलाना चाहिए। गोरखपुर में पुनः भगवत साक्षात्कार एवं भगवान से वार्तालाप के चार प्रसंग। <clears throat> प्रथम प्रसंग भाई जी की डायरी से। तिथि सात दस उन्नीस सौ सताइस। स्थान कांति बाबू का बगीचा, गोरखपुर शहर के बाहर दक्षिण तरफ से कमरे के पास वाला बीच का बड़ा कमरा। समय प्रातःकाल करीब साढ़े सात बजे। उपस्थिति सत्संग के समय कई लोग थे, उनमें से कुछ के नाम ये हैं: श्री चेतराम जी, बद्री प्रसाद जी, रामेश्वर जी, घनश्याम दास जी, शंकरलाल जी। ध्यान की बात हो रही थी, ध्यान भी हो रहा था। अकस्मात परम प्रकाश हो गया। भगवान श्री विष्णु प्रकट हुए, आकाश में खड़े हुए थे। करीब पाँच छह मिनटों तक दर्शन होते रहे। मुझसे कुछ भी बोला नहीं गया। उनके मुखारविंद और नेत्रों से कृपा झलक रही थी, जैसे पिता अपने पुत्र को और मित्र अपने मित्र को स्नेह और प्रेम की दृष्टि से देखता है, ऐसा भाव प्रत्यक्ष हो, प्रतीत होता है। यह भी अनुभव हो रहा था कि भगवान कुछ कहना चाहते हैं और फिर उनकी यह मेरी जब कभी इच्छा हो तो पधार कर दर्शन देने के लिए प्रस्तुत हैं। कुछ समय बाद अकस्मात अंतर ध्यान हो गए। देर भर उपरामता रही। इस घटना की सूचना देते हुए भाई जी ने श्री सेठ जी को पत्र लिखा।
यहाँ प्रतिदिन प्रातःकाल ध्यान की बातें होती हैं। कल प्रातःकाल ध्यान के समय छह सात मिनट आंखें खुले हुए जिस सीढ़ी की तरह से ही भगवान के प्रत्यक्ष दर्शन होते रहे। कोई बुलाने या दर्शन करने की भावना भी जागृत नहीं हुई थी, परंतु बड़ा ही विलक्षण आनंद रहा। बुलाने की इच्छा तो नहीं होती, परंतु अब ऐसा विश्वास होता है कि गुरु चरण कृपा से जब इच्छा हो तभी भगवान के दर्शन और उनसे वार्तालाप हो सकते हैं। कल दिन में एक बार आपके चरणों में आने की सपना हुई थी, कारण कुछ पता नहीं। मुझे कभी कोई स्वप्न भी नहीं आते। साल भर शायद एक दो स्वप्न आते हैं, परंतु परसों रात के स्वप्न में आपके दर्शन हुए, मानो मैं तथा बहुत से अन्य लोग आपके साथ कहीं पर गए हुए हैं और पूरी बातें स्मरण नहीं हैं। द्वितीय प्रसंग, तिथि आठ दस उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी, स्थान कांति बाबू का बगीचा, दरवाजे के सामने वाली दक्षिणाभिमुखी कोठरी जिसमें ऑफिस था। दिन के करीब बारह बजे उपरामता ने जोर पकड़ा। मैं बाहर बैठा हुआ था। घर में चूना पोतने वाले मजदूरों का काम देखने की चेष्टा कर रहा था कि अचानक किसी के द्वारा खींचा सा जाकर कोठरी के अंदर चला गया और अंदर से किवाड़ बंद कर लिया। उत्तर की खिड़की के पास कुर्सी पर बैठ गया और मन की भावना के अनुसार किसी के बैठने के लिए सामने एक कुर्सी और रख ली। अकस्मात प्रकाश हो गया। महान शांति सी प्रतीत होने लगी। मेरी उस समय की अवस्था में वर्णन नहीं कर सकता हूँ। तत्काल ही भगवान का आविर्भाव हो गया। मेरे सामने की कुर्सी पर एक बार उनका चरण स्पर्श हुआ, फिर आकाश भी आकाश में ही उनकी स्थिति रही। मैं मंत्रमुग्ध सा हो रहा था, मेरे आनंद का पार नहीं था। फिर वो मेरे सामने स्थित हुए और करुणा और प्रेम के साथ महान आनंद की वर्षा कर रहे थे। मैं कुछ बोल नहीं सका, न स्तुति कर सका। चरण स्पर्श मैंने उसी समय कर लिए। मन ही मन भगवान की इस आयाचित कृपा को देखकर परम आह्लादित हो रहा था। बहुत देर तक यह स्थिति रही। फिर भगवान बोले, मानो आनंद का समुद्र उबड़ा, तेरी कुछ इच्छा बाकी है। बड़ी हिम्मत से एक दो वाक्य मेरे मुंह से निकले, कुछ नहीं, केवल आप। इस समय भगवान की मधुर मुस्कान कुछ अनोखी ही थी। भगवान ने हंसकर मानो मेरा समर्थन किया। फिर धीरे धीरे बीच बीच में रुककर इतनी बातें कही। एक, दर्शन की बातें गुप्त रखने रखने में ही लाभ है। दूसरा, धर्म के नाम पर परस्पर लड़ने वाले मेरा प्रभाव नहीं जानते। तीसरी, पूरी गोरक्षा में अभी विलंब है। चौथी, मेरे अवतार का समय अभी बहुत दूर है। पांचवी, जगत का कुछ भला करना हो तो भेद छोड़कर नाम का प्रचार कर लोगों से कह दे कि इस काल में नाम से ही सब कुछ हो जाएगा। मेरे अवतार में भी नाम ही हेतु होगा। छठी बात कही, जो लोग नाम का सहारा लेकर पाप को आश्रय देते हैं उनको सावधान कर कि उनकी शुद्धि यमराज भी नहीं कर सकता।
सातवीं बात, पापों का नाश तथा भोगों की प्राप्ति के लिए नाम का प्रयोग करना मूर्खता है। पाप का नाश तो फल भोग और प्रायश्चित सा भी हो जाता है। अक्षणिक भोगों की तो परवाह नहीं करनी चाहिए। भोगों के आने जाने में तो हानि ही क्या है। नाम तो प्रिय से भी प्रियतम वस्तु है, इसका प्रयोग तो इसी के लिए करना चाहिए। दम बहुत बढ़ गया है, दम मेरी प्राप्ति में सबसे बड़ा बाधक है। दमियों से दम्भियों से सावधान रहे और उनको भी सावधान कर दे कि उनकी बुरी गति होगी। काम क्रोध भी दम बुरा है। किस दसवीं बात, किसी को भी मेरे दर्शन का पक्का आश्वासन मत दे। ये भगवान कह रहे हैं। जसीडीह के सिवाय इन बातों का मेरे नाम से प्रचार नहीं करना। दस बारहवीं बात, अब इस तरह नहीं आऊंगा, तेरे बिना बुलाए तो दो बार आ गया। मुझे ये बातें कहनी थी, इसलिए जब चाहे स्मरण कर बुला सकता है, परंतु भूल मत करना। इसके बाद भगवान चुप हो गए। मैं बड़े हर्ष के साथ उनकी ओर ताकता रहा। उस समय जगत में उनके सिवाय मानो मुझे और कुछ नहीं भासता था, किसी की सफूर्णा तक भी नहीं थी। अकस्मात श्री भगवान अंतर ध्यान हो गए। मेरी चित्र दृष्टि विचलित हो गई। मैं देखता हूँ कि पूर्व ओर की, की खिड़की से श्री रामेश्वर ताक के देख रहे हैं। मैंने सामने की कुर्सी लगभग हटाकर किवाड़ खोल दिए। उस समय घड़ी में करीब सवा दो बजे थे। इसके बाद करीब चालीस घंटे तक उपरामता बनी रही। तृतीय एवं चतुर्थ प्रसंग भाईजी द्वारा श्री सेठ जी को लिखा पत्र 24 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी। श्री पूज्य चरण हृदय से प्रणाम। गत शुक्रवार कार्तिक 21 अक्टूबर 1927 को मैं यहाँ पहुँच गया था। आपकी आज्ञा अनुसार प्रश्नों का उत्तर जानने की भावना मन में थी। कार्तिक कृष्ण 22 अक्टूबर 1927 शनिवार को प्रातःकाल करीब साढ़े पाँच बजे स्नान संध्या के उपरांत में एकांत में बैठा था। बैठे बैठे ही नींद या बेहोशी सी हो गई। उसमें श्री भगवान दीख पड़े। उन्होंने मानो इस भाव के शब्द कहे। पहला कहा, जिन सात विषयों के प्रचार की बात तुम लोगों ने तय की है, उनकी प्रचार जितने अधिक देशों और अधिक लोगों में हो वैसी चेष्टा करो। लोगों को समझा दो कि किसके मानने से ही कल्याण हो सकता है। दूसरी बात, धर्म ग्रंथों में दूसरा धर्म मानने वालों के लिए किसी धर्म ग्रंथ का नाम न लेकर गीतोक्त भक्ति युक्त निष्काम कर्म का भाव मानने के लिए कहो। तीसरी बात, एक बार जिसने मेरा नाम ले लिया उसका भला होने में कोई शंका नहीं करनी चाहिए। चौथी बात, मेरी प्रेरणा के अनुसार कितना प्रचार हुआ है और हो रहा है उसका पता पीछे लगेगा। पांचवी बात, मेरे मिलने की इन बातों का प्रकाश करने से हानि है। इतनी बातें सुनने के बाद मुझे चेत हो गया। ऊपर जो बातें लिखी हैं शब्द तो कुछ दूसरे भी थे, पर भाव वही है।
आज सोमवार 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी प्रातःकाल साढ़े छह बजे ध्यान के लिए बीच वाले बड़े कमरे में बैठे थे। आपकी आज्ञा अनुसार एक बार भगवान का स्मरण करने का विचार एकांत में, परंतु न मालूम कि पहले से ही प्रेरणा होने लगी थी, इसी समय स्मरण किया जाए। तदनुसार प्रश्नों का उत्तर जानने और आपकी आज्ञा पालन करने के लिए श्री भगवान का स्मरण और आह्वान Geeta चौथा पाठ सातवां आठवां श्लोक किया गया। थोड़ी ही देर में भगवान वहां प्रत्यक्ष प्रकट हो गए। लोगों को ध्यान में आज विशेष शांति मिली। श्री हरि कृष्ण दास जी और श्री चेतराम जी अच्छा ध्यान हुआ। श्री द्वारी जी जो ध्यान के लिए आपसे उस दिन प्रार्थना करते थे, आज ध्यान में उनको बड़ा आनंद आ रहा था। उन्होंने कहा कि मुझे आज ऐसा ध्यान होने की आशा नहीं थी। श्री घनश्याम दास जी को आंख खोले हुए और मूंदे हुए प्रकाश अत्यधिक मालूम हुआ। उनकी आंखें डबडबा आई और उन्हें रोमांच भी हुआ। श्री राम नरसिंह जी को जसीडीह की भांति ही आंखें मूंदे और खुले हुए उन उनसे कहा गया कि प्रत्यक्ष के से भाव को छोड़कर प्रत्यक्ष मानो और चरण स्पर्श करने की चेष्टा करो। परंतु उन्होंने कहा कि मुझे तो मन की दृढ़ कल्पना ही मालूम होती है, आंखें अधिक देर तक खुली नहीं रहती, आपसे आप मूंद जाती हैं। पीछे उनसे बात करने मालूम है कि उस समय उनके समझने में कुछ भूल रह गई थी। लोगों के उठ जाने के बाद श्री राम नरसिंह जी और श्री द्वारी जी बहुत देर तक ध्यान में बैठे रहे। भगवान से जिन चार बातों के पूछने की मन में भावना हुई थी वे इस प्रकार हैं। पहली, आपका स्वरूप ही श्री जयदयाल जी का स्वरूप है, इसमें क्या भाव है? दूसरी बात, 20 वर्ष पूर्व प्रेरणा करने पर भी संतोषजनक कार्य क्यों नहीं हुआ? तीसरी, नाम का प्रचार किस तरह किया जाए, क्या संन्यास लेने से अधिक प्रचार हो सकता है? चौथी, किस नाम का प्रचार किया जाए? इन प्रश्नों का उत्तर निम्नलिखित मिला। पहला, इस संबंध में जया दयाल से ही पूछो, वही बता सकता है। दूसरा, कल कही कल कहा ही था कार्य का पता पीछे लगेगा, डाले हुए बीजों का विस्तार फल लगने पर मालूम होगा, असंतोष मत करो, कार्य करो। तीसरा, कल के कहे अनुसार जितना अधिक लोगों में प्रचार कर सको उतना करो। स्थान स्थान पर कीर्तन होना बहुत अच्छा है। संन्यास की अभी आवश्यकता नहीं, आगे चलकर विशेष लाभ हो सकता है। चौथी बात, कोई खास नाम नहीं है, मेरे भाव से कोई सा भी नाम मनुष्य ले सकता है। इसके बाद घनश्याम दास जी के संबंध में तो मेरे मन में कोई भावना नहीं हुई। राम नरसिंह के संबंध में भी मेरे मन में कोई प्रार्थना करने की भावना तो नहीं हुई, केवल आपकी प्रेरणा अनुसार साधारण भावना मन में हुई, जिसका उत्तर तुरंत यह मिला कि इसके दृढ़ निश्चय होने से हो सकता है।
इसके बाद इतना और कहा कि कल के संकेत से प्रश्न का उत्तर दे दिया गया था, आज फिर स्मरण किया गया, इसलिए आना हुआ, परंतु मुझे बुलाने के भाव से ऐसे स्मरण नहीं करना चाहिए, यह नीचा भाव है। उस दिन का संकेत तुम समझा नहीं, उचित समझने पर हम स्वयं आ सकते हैं। इन सब बातों का प्रकाश करने में हानि है। इतना कहते ही भगवान अंतर ध्यान हो गए। कोई आध घंटे तक दर्शन होते रहे। यही आज की घटना है। पहले प्रश्न की प्रेरणा और इसका उत्तर दोनों ही अद्भुत हैं। इस संबंध में मेरे विश्वास के अनुसार जो बात मेरी समझ में आई उसका खुलासा कभी रूबरू मिलने पर हो सकता है। इस समय आपसे कुछ पूछने का मेरा आग्रह नहीं है। एक बार तो इस घटना को लेकर स्वयं आपकी सेवा में उपस्थित होने का विचार हुआ था, परंतु पीछे से यही बात ठीक समझा कि रजिस्ट्री चिट्ठी के द्वारा ही यह विषय लिखकर भेज दिया जाए। भगवान की प्रेरणा और आपकी इच्छा के अनुसार इस विषय को आप जितना गुप्त रखना या प्रकाशित करना ठीक समझें वैसा कर सकते हैं। मेरी समझ तो अभी इसका प्रकाश न होना ही भगवान की प्रेरणा है। सात बातों के संबंध में मेरे ऐसी सफलता हुई कि इनके संबंध में तीन चार पृष्ठ का एक लेख लिखा जाए, लेख लिया जाए। इनमें इन सात बातों का खुलासा हो और उस लेख का बंगला, मराठी, गुरमुखी, गुजराती, तमिल, उर्दू और अंग्रेजी आदि भाषाओं में अनुवाद करवाकर लाखों की संख्या में पैम्पलेट छपवाए जाएं और बहुत कम मूल्य या बिन मूल्य भारत के प्रांत, प्राय सभी प्रांत और इंग्लैंड, अमेरिका आदि में देशों में भी प्रचारित किया जाए। भारत के और विलायत के प्राय बहुत सी भाषाओं के पत्रों में भी प्रकाशित करवाने की चेष्टा की जाए तो बहुत लोगों के पास इस संदेश के पहुंचने में सुगमता हो सकते। संभवतः इस काम में आरंभ में दो हजार रुपये अंदाजा खर्च हो सकते हैं, जो मेरी समझ में खर्च करने में उचित है। इस संबंध में आपकी जो आज्ञा हो सो लिखनी चाहिए। आपकी आज्ञा अनुसार कार्य आरंभ करने का विचार है और कोई बात इस संबंध में जैसे सो लिखनी चाहिए। स्वास्थ्य के संबंध में और यहाँ आने के संबंध में जैसा जचे सो लिखना चाहिए। अनुगत श्री हनुमान। मैंने पहले सोचा था एक दो ही जो है संक्षेप में वीडियो बनाऊंगा, लेकिन भाई जी की तो जो जीवनी है वो इतनी इतनी इंटरेस्टिंग है कि भाई मेरा दिल मान ही नहीं रहा कि मैं इनके जीवन चरित्र का पूरा ही जो है वीडियो बनाऊं। देखते हैं, भाई जी इतने ग्रेट थे, मुझे इतना मालूम भी नहीं था। प्रभु कृपा है भाई, प्रेरणाएं होती हैं। तो दोस्तों नमस्ते, प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और मेरी चैनल को Subscribe ज़रूर कर देना। धन्यवाद।